पिछले वीडियो में हम गय हुए थे राजा के इस महल में अब लोटते हुए हम जा रहे हैं एक और डेस्टिनेशन पर तो ये है चैनल रेंग है और मैं रहना ले जा रहा हूँ आज आपको मांडा जू पार्क टिकेट मैंने यहां से ले ली है अब हो लेते हैं अंदर गुस्ते ही आप पहुंचाते हो इस बाग में बाग तो सुन्दर है पर हम बढ़ चलते हैं आगे आजाए हुए हैं यह स्टूडन्स किसी स्कूल के हम चलते हैं राइट साइड की और डग पार्क में तो यह रहा यहां का सुन्दर सा डग पार्क जिसमें इन बदकों के अलावा और भी जीव रहते हैं जैसे कि यह मचलियां और टर्टल्स भी पर वो मुझे अभी यहां पे दिखने रही हैं हो सकता है वो मुझे से बहुत दूर हों दूसरी तरफ दिस वन इस ग्रूमिंग इट्स प्लूमेच यानि अपने पंखों को सवार रहा है यह बतक प्लीज वीडियो लाइक करें शेयर करें चैनल सबस्क्राइब करें और बेल बटन भी दबाएं लेटिस्ट वीडियो की नोडिफिकेशन के लिए अब चलते हैं टर्टल पॉन्ड पे यहां तो सब छुपे हुए हैं बस ये एक मिला है बड़ी मुश्किल से शूट हो पाया है ये इस शुटको को लॉक पे आराम करते हुए छोड़के हम चलते हैं मोरों के पास ओ ये तो हमें अपने पांक दिखा रहा है लिटल नॉइंग के वो तो जड़ रहे हैं अभी और ये दिखने ही रहा है उतना सुन्दर जितना नॉर्मली ये दिखते हैं ऐसा करते हुए अब ये मुझे मालूम नहीं कि ये इसके नॉर्मली गिरे हैं कि यहां पे बंद होने के कारण स्ट्रस में आके ही हैस रेंच्ट हीस फैदर्स इसी बीच चुपके से इन में से एक मेरे नज़्दीक पहुँच आया है चो अच्छनी मार देना मेरे को मैं ही पीछे हो जाता हूँ अभी मैं इनके स्ट्रस यानि तनाव की बात कर रहा था जिसके कारण ये अरे देखिए देखिए देखा ना आपने ये लोग भी कुछ कम नहीं बाद नहीं आते हैं अपनी हरकत से देखा ना आपने वो कैसे इसे तंग करने की कोशिश कर रहा ये है पेंटिड स्टॉक यानि सारस की ही एक किसम ये रहा इसका डिस्क्रिप्शन आप वीडियो रोक के इसे आराम से पढ़ सकते हैं यहां पे हैं सांप वो वो रहा गास पे पर चोटा होने के कारण और उसका रंग गास सा होने के कारण साफ नहीं देख रहा है यहां से यह रहा एक और पास में ही हैं हैज हॉक भी पर वो गुसे हुए हैं ऐसी जगह पे कि मैं आपको दिखानी पा रहा हूं तो चलिए उन्हें हम छोड़ते हैं उनकी हाल पे और हम चलते हैं अगले सेक्शन की और क्योंकि इसके अलावा हम और कर भी जा सकते हैं पानी के बीच में उस आइलेंड पे उस बड़े से पिंजरे में बंद कर रखे हैं इन्होंने तोते मेरे ख्याल में वो वहां पे है नील गाय और यहां पे खरगोश पर यह रखे हुए हैं बहुत दूर जिस कारण से यहां से यह तो साब तिक भी नहीं रही हैं चलो जी आगे बढ़ चलें यहां है अलग अलग किसम के एंटलोप्स यहां है हिमालियन ब्लाक बियर लग रहा है कि इसे गर्मी लगी है तभी यह कुत्ते की तरह जीब निकाल के वो सब कर रहा है इस सेक्शन में हैं वाइल कैट्स और वो चड़वे हैं वो उपर वहां पे यह हम बच्चे और बड़े खड़े खुले में और देख रहे हैं इन्हें बंद इन पिंजरों में पर क्या यह सब ठीक हो रहा है क्या हम इन्हें कैट किये हुए नहीं हैं इसन्ट इट अपॉंट टू पॉंडर ओवर क्यों न छोड़ जाऊं मैं आपको इस सवाल पे सौच करने के लिए और लाओं आपको यहां फिर से किसी और वीडियों में यहां का बचा हुआ दिखाने के लिए क्योंकि यहां और भी कुछ है अभी दिखाने के लिए अभी के लिए आप तो भी बने रह सकते हैं मेरे साथ और कोई वीडियो इन थमनेल्स के जरीए देख कर तो अगले वीडियो तक जुले नमशकार सत्सरी आकाल